असलाम लेकुम जी में नन्ने मुन्ने प्यारे प्यारे दोस्स कैसे है ठीक ठाक है मजे से है अच्छा जी बताईए अच्छी बहुत अच्छी लगई थे भाई हर जानदार जो है वो मजखकर भी होता है मैंने नई चीज़ सीखिये थी और आपको नई चीज़ फॉरन बता दी फिर आपने अपने दोस्तों को बताई थी जो के आज हमने नई चीज़ सीखिये बिलकुल मजखकर मौननस था या था पिर उन्होंने पूछा आप सी कि भाई तो आपने उनको बताया कि हम रोज़ाना वीडियोउ देखते हैं और वीडियोज में हमारी dla इती हैं हमारी दोस आती हमें मज़े मज़े की अच्छी अच्छी नई नई चीज़स्टी सिखाती है पताया था हाँ वह यह भी जवर दस अच्छा यह बतायीहेएए आपने लिखतकर को भी पताया था उन्हें बताया क्यां नाया काम सीखा संडिक अपने पैरेंट से रीचेक कराया था कराया था शाबाज इसका मतलब है क्या काम बिल्कुल ठीक हुआ होगा है ना बैं शाबबाश अच्छ जी का मतलब यह है कि हमने नया काम किया तो आज भी हम कोई नया काम सीखेंगे अच्छे अच्छे काम सीख रहे हम पता है दोस्तों आपने बहुत अलfाज सीखे न पढ़ने भी आए अपको ठीरों अलfाज आपने सीखें पढ़ें क्या प्रोजाना प्रैक्टिस कर रहे हैं तो मैं सोच रही हूं कि आज आपको नए अलफास नहीं सिखाती बलके जुम्ले पढ़ना सिखाती हूं जुम्ले पढ़ेंगे पूरे पूरे जुम्ले हाँ आज ऐसा करते हैं मैं अपने प्यारे प्यारे दोस्तों को नए अलफास के साथ जुम्ले भी सिखा देती हूं पढ़ना है ना जुम्ले पढ़ने में मज़ा आना मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि जब हम ध्यरों आलफाश सीख जायेंगे तो हम उडिब करांबी सीखेंगी है ना चल्ड ठीक है तो आज हम क्या करते हैं आज हम चुम्ले पर ना सीखते हैं पढ़ेंगे ना मेरे साथ में ठीक है इसके यृष लिए के मेरी और आपकी दोस्त तितने लिए इची हमारी किताब से नए नए चीज़े सीख रहे हैं आज हम सीखते हैं जुम्ले पढ़ना ठीक है तो अपनी किताब निकाले उप दूसरे सिला साल सोम सफ़ा नमबर यहां बेचे आसट मौजूद है देखें यहां कुल गया हमारा हम मिल के आज यह जुमले पढ़ना सीखेंगे कि Him कौन से जुम्ले हैं इंने कौन कौन से नएलफाज दिख देखें हों ठीक है चले सबसे पहले क्या करेंगे हम जुम्ले पढ़ना फौरां तो स्टार्ट नहीं करेंगे न अपको पता है क्या करते हैं अप से पहले जी पहले हम से कह रहा है पढ़िये हम पढ़ेंगे और उसके बाद मौझू है हमारी मानुविल्ली आपको पता है उनका तो एक ही कहना है रंग भरिये तो हम रंग भर एंगे पहले हम पढ़ेंगे फिर रंग भरेंगे हम सबसे पहले तारीख लिखना नहीं भूलेंगे ठीक है तो हम यहां पर तारीख लिख देंगे अब देखें सबसे पहले हम एक वर्ड पढ़ते हैं सबसे पहले हम कौन सा लफ़ पढ़ेंगे अच्छी हमारे पास यहां लिखावा है देखें हमारा सफ़ाइब हो गया ओ और नए चीज आ गई यहां पे क्या गया भई अच्छी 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 हाँ यहां पे हमारा नया लफ्ज आ गया अच्छी क्या है यह लफ्ज अच्छी क्या है यह लफ्ज अच्छी क्या है यह लफ्ज साथ में पढ़ें दुबारा अच्छी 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 अच्छ अपिली से आखे बंद करें मैं दूसरा लवज पता आपको बहुत जीद कुल को म dei day बिल्कोल यहां क्या रिखा हूँ है ने पहले हमने क्या पढ़ाता अच्छी उच्छी ऊच्छी फिर हमने क्या पढ़ा ने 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 जी हमें इस मज़ में आ गया ना ये नए लफ्स अच्छी और ने जब हमें कहीं नज़र आएगा अच्छी और ने तो आप पढ़ लेंगे ना शाबाश चलें जी अब हम देखते हैं कि हमारे सफे पर क्या लिखा हुआ है ये देखें बई पहला जुम्ला क्या है ये लफ्स हम पहले पढ़ चुके हैं क्या है ये लफ्स जीप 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 अभी हमने ये पढ़ाता ना लफ्स अच्छी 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 मेरे साथ पढ़ें शाबाश मैं पढ़ रही हूं ना सुने गोर से और फिर मेरे साथ रिपीट करें जीप जीब अच्छी अच्छी है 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 जीब अच्छी है ये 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 हम पहले पढ़ चुके है ना ये शाबाश जीब जीब की चाबी है ये जीब की चाबी है जीब अच्छी है ये जीब की चाबी है शाबाश दादी दादी ने पढ़ा था नबी हमने ने दादी ने गाजी गाजी को दादी ने गाजी को रिल दी दी दादी ने गाजी को रिल दी आया न पढ़ना आप लोगों को, शाबाश दादी, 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 अच्छी, अच्छी है, है, है दादी अच्छी है, दादी अच्छी है चलें जी मेरे साथ दुबारा पढ़ें जीब अच्छी है, ये जीब की चाबी है दादी ने गाजी को रील दी दादी अच्छी है, दादी अच्छी है दादी अच्छी है, अब हमने क्या किया, हमने आज यहां तक अपने लाइन्स पढ़ी है जुम्ले पढ़े है, अब आपने क्या करना है इस जुम्लों के सामने जो है, ये देखें, तस्वीरे बनी है, जीब की बनी है आपकी यहाँ पे चाबी की बनी है, दादी की बनी है और घाजी की बनी है आपने इसमें रंग भरने हैं क्योंकि मानोबिली हमसे कह रही है रंग भरने हैं आपने रंग निकालें इन तस्वीरों पे रंग भरने हैं इस वीडियो को बार बार देखें अच्छे से देख लें इन जुम्लों को पढ़ने के प्रैक्टिस करें बार बार पढ़ें पेरेंट्स के साथ में पढ़ें और अपनी तीचर को इन जुम्लों की वाइस नोल भेज दीजे बागी सफ़ा हम कल पढ़ेंगे अभी आप इसकी प्रैक्टिस की जए ठीक है अलाहाफेश